हलो दोस्तो आज जो हमारा वीडियो का टोपिक है हाउ टू चैन्ज मोटर डाइरेक्शन इन इस्टार डेल्टा स्टार्टर कि किस तरह से हम इस्टार डेल्टा में कनेक्टेड मोटर का डाइरेक्शन चैन्ज कर सकते हैं तो इस तरह के क्यूशन आपको किसी भी electrical entry में पूचे जा सकते हैं तो उस समय हमें क्या जवाब देना है उसी के बारे में हम detail में बात करेंगे तो basically dual starter के अंदर तो हम connected motor का direction motor side से तिनो phase में से दो phase को आपस में interchange करके motor का direction change कर सकते हैं या फिर हम जो हमारी power की MCV है उसमें से तिनो phase में से दो phase को आपस में interchange करके motor का direction change कर लेते हैं पर start delta में connected motor का direction change करने के लिए हमें motor side से तो basically start delta में connected motor का direction change करने के लिए जो हमने power MCV का use किया है उस power MCV के जो output में हमें तिनो phase मिल रहे हैं उन तिनो phase में से दो phase को आपस में interchange करके हम motor का direction change कर सकते हैं या फिर जो हमारा main contractor है उसके तिनो phase को आपस में interchange करके हम power growing का phase sequence change कर लेते हैं इससे हमारी मोटर का डायरेक्शन चेंज हो जाता है तो इस तरह से हम किसी भी स्टार डेल्टा में कनेक्टेड मोटर का डायरेक्शन चेंज कर सकते हैं तो उमीद है ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया हो तो ज़्यादा ज़्यादा अपने दोस्तों पे साथ सेयर करें मेरे चैनल को सस्क्राइब करें धन्यवाद